देखो, कोई तो रास्ता होगा।
कोई रास्ता नहीं है। वो हमारी यूनिवर्स के लिए एक खतरा है।
पीटर, जरा देखो अपनी हालत। तुम्हारे पास वो सब कुछ है जो तुम चाहते हो, फिर भी ये दुनिया तुम्हें चुनने पर मजबूर करती है।
दोस्तों, आपका Filmi Media चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे Tom Holland और Zendaya starrer Hollywood film Spiderman के तीसरे दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। उससे पहले दोस्तों, अगर आप Filmi Media चैनल पर पहली बार आए हो तो फिल्मों के बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट जानने के लिए Filmi Media चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, वीडियो को स्किप न करें, वीडियो को अंत तक देखें। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको बता दूं कि Tom Holland और Zendaya starrer film Spiderman India में 16 दिसंबर से सिनेमा घरों में दिखाया जा रहा है। दोस्तों, आपको बता दूं कि Spiderman no way home movie को इंडिया में 3300 स्क्रीन पर रिलीज किया गया है। ये एक सुपर हीरो मूवी है। इस मूवी का निर्देशन जॉन वॉट्स ने की है। Spiderman मूवी की बजट की बात करें तो इस मूवी की बजट लगभग 1500 करोड़ रुपए बताया जा रहा है। फिल्म के कलेक्शन की बात करें तो ये मूवी कोरोना महामारी में भी इंडिया में बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त प्रदर्शन कर रही है और Spiderman मूवी पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर 32 करोड़ 67 लाख रुपए की कमाई कर ओपनिंग ली है, जबकि यह मूवी दूसरे दिन यानी शुक्रवार को बॉक्स ऑफिस पर लगभग 27 करोड़ रुपए की कमाई करने में सफल रही है। तो दोस्तों, इस तरह से Spiderman मूवी का पहले दो दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन लगभग 7 करोड़ रुपए रही है, जबकि इस मूवी का पहले दो दिनों का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन लगभग 75 करोड़ रुपए रही है। वहीं अगर बात करें इस मूवी के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में तो Spiderman मूवी का अब तक का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन लगभग 270 करोड़ रुपए हो गई है। वहीं अगर बात करें इस मूवी के तीसरे दिन यानी शनिवार के दिन के कलेक्शन के बारे में तो अभी तक जो ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट आ रही है उसके अनुसार यह मूवी तीसरे दिन यानी शनिवार को बॉक्स ऑफिस पर लगभग 35 करोड़ रुपए की कमाई करती हुई नजर आ रही है। दोस्तों, आपको बता दूं कि कोरोना महामारी के बावजूद भी ये मूवी इंडिया में बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त प्रदर्शन कर रही है। दोस्तों, अगर आप Spiderman no way home movie देख चुके हो तो आप हमें कमेंट करके बताएं कि आपको ये मूवी कैसी लगी। साथ ही साथ आपको किसकी एक्टिंग सबसे ज्यादा अच्छी लगी। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फिल्मों के बॉक्स ऑफिस रिपोर्ट जानने के लिए Filmi Media चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।